दोस्तों, आज के इस सत्र में मैं आपको बताऊंगा कि voice ka anuwad में कैसे प्रयोग करें। voice अर्थात एक्टिव voice, पैसिव voice, लेकिन जब हम अनुवाद करते हैं या फिर हिंदी व्याकरण में इसका उपयोग कैसे होता है। अगर अंग्रेजी देखें तो अंग्रेजी में पैसिव voice में ज़्यादातर आपको वाक्य मिलेंगे, क्योंकि क्योंकि उसमें एक्शन को महत्व दिया जाता है। जबकि अगर आप हिंदी के अधिकांश वाक्य देखें तो हिंदी में हमेशा एक्टिव voice की प्रधानता मिलेगी। एक्टिव voice की प्रधानता इसलिए मिलेगी क्योंकि यहाँ कर्ता पर फोकस किया जाता है, कर्ता को विशेष रूप से महत्व दिया जाता है। इसलिए दोनों भाषाओं में वाक्य संरचना में आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है। हाँ, पर वहीं अगर आप प्रशासनिक अनुवाद करते हैं तो प्रशासनिक अनुवाद में फिर हम पैसिव voice को अधिक महत्व देंगे। प्रशासनिक अनुवाद में पैसिव voice को हम इसलिए अधिक महत्व देंगे या फिर वाक्य संरचना उसी के अनुसार करेंगे क्योंकि यहाँ जो भी निर्णय लिया जाता है कलेक्टिव, अर्थात कई लोग मिलकर के लेते हैं। सबसे पहले अगर आप प्रशासन में हैं तो आपको पता होगा कि एक छोटे स्तर से एक कार्मिक फाइल पे कुछ लिखता है, उसके बाद उनके ऑफिस सुपरिटेंडेंट उसको आगे बढ़ बढ़ाते हैं, फिर उनके अधिकारी, फिर उनके उच्च अधिकारी, और ज़रूरत पड़ी तो फाइल मंत्रालय तक जाती है। इसलिए कई लोगों का निर्णय जब सामूहिक रूप से होता है, ऐसे निर्णय वाले वाक्य आप उसी क्रम में लिखेंगे। अब जैसे एक उदाहरण मैं देता हूँ, the action is being taken, अर्थात कार्रवाई की जा रही है, और इसके साथ ही the matter is being looked into, मामले पर विचार हो रहा है। इस तरह के वाक्य आप प्रशासनिक क्षेत्र में हैं तो इस तरह से वाक्य लिखेंगे तभी आपका वाक्य व्याकरण के अनुसार सही माना जाएगा। मैं फिर बोल रहा हूँ, व्याकरण के अनुसार ग्रामेटिकली सही माना जाएगा। अनुवाद में एक बात और विशेष रूप से ध्यान देने की बात है कि जब आप अंग्रेजी के पैसिव voice का अनुवाद हिंदी में कर रहे हैं, अगर पैसिव voice के रूप में ही कर रहे हैं तो विशेष रूप से ध्यान देंगे कि अगर पैसिव voice में आप अनुवाद कर रहे हैं और वहाँ अर्थ बदल जाने की संभावना हो तो फिर आप उसका अनुवाद हिंदी में एक्टिव voice के रूप में करेंगे, अन्यथा अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। अब जैसे उदाहरण दूं मैं, the kidnapped girl was rescued by the police, अर्थात पुलिस ने अपहृत लड़की को बचा लिया। यहाँ एक चीज़ और देखने वाली बात है कि यदि आपका को कारक प्रयोग होता है तो को कारक के प्रयोग के बाद जो क्रिया होगी वह हमेशा पुल्लिंग में होगी, इसलिए बचा लिया। पुलिस हालांकि स्त्रीलिंग है लेकिन उसके बाद को का प्रयोग किया गया है तो इस को के बाद वाली जो क्रिया है वो हमेशा पुल्लिंग में प्रयोग करेंगे। तो फिर आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले सत्र में कुछ और नए अनुवाद के टिप्स लेकर के जो आपको परीक्षा में विशेष रूप से काम आने वाला है।